बीची सियाई आइपेल में कुछ बड़े बतलाओ करने जा रही है और इस बतलाओ के चलते आइपेल पूरी तरह से चेंग दोने वाला 31 जुलाई को बीची साय और आइपेल फ्रंचाइजी के ओनर्स की एक मीटिंग है और इस मीटिंग में आइपेल के लेकर कुछ एहम फैस्टे लिये जाएंगे इस रिपोर्ट के मताबिक आइपेल के सेलरी केट को 90 करोड से इंग्रीज करके 130 से 140 करोड किया जाएगा और वहीं प्लेयर्स के रिटेंसन को बढ़ा कर पास सिर्फ 6 खिलाडियों को रिटें किये जाने की संभाव में और ये भी बोला जा रहा है कि अगर किसी खिलाडियों को 30 लाट में खरीदा जाता है और वो खिलाडियों साल अच्छा प्रदर्सन कर वेता है तो टीम के पास ये उप्सन होना चाहिए कि वो उस खिलाड़ी को अधिक पैसे ओफर कर सके ताकि वो दूसरे टीम में ना जाये